पास होना, फेल होना यह सब लाइफ में चलता रहेगा पट सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है कि अपनी लाइफ पर एंजोई करना जो आपकी सिली मिस्टेक होई है अगर आपने उन मिस्टेक से आपने सीख लिया तो my friend आपने बहुत कुछ सीख लिया है Hi everyone, this is Dr. Kaushik So finally, need is over and कोई भी exam खतम होने के बाद फ्रेक्स्टूरेंट क्या गरता हैंगी वो आपने number of question check करता है कि कितने number of question उसके ठीक होई and कितने number of question उसके गलत है and obviously last year मैं भी कुछ हैचाही करता था daily, हडिन question जैकरता रहता था and देखता रहता है कि कितने question मेरे ठीक में am a एक होता थिrices five to ten questions मेरे शावक्ता स्ट्रा चाहते ठीक मेरे धीच में and five to ten questionsidade कभी कभीые ज्यादी कम ठीक लिए थे कभी मेरे को बहुता हूशी में कभी मैं बहुत जादा दिप्रेसिव जाता था यह जो है साइकल चलती रहती थी बट माइफ्रेंग आपका सबसे अच्छा गोल्टन टाइम है क्योंकि आपको स्लेक्शन होने के बाद स्लेक्शन होने के बाद आपको पीजी में जब आपको सीट मिल जाएगी वहां पर आपक इसको ऐसे वेश्ट मत करूं ठीक है हर कोई स्टुएंट्स सोचता है कि उसके कितने मास आने वाले तो ठीक है उसको थी फॉर डेस हमने वह चीजे कर लिए बट अभी रिजल्ट आने तक अभी हमें फिर से यह सब चीजें नहीं करने है कि हम डेली ही कुश्चन चेक कर रहे तो यही वो टाइम है जिसमें अप यह सब एंजोई कर सकते हो एक छोटी सी जिंदिगी है हम यह सब एक्जाम के बीच में अपनी लाइफ है उसको जीना ही बूल जाते है एक्जाम होते रहते हैं तो यह जो टाइम है इसको इन सब चीजों में वेस्ट मत करो कि मेरा एक्ज सब चीजों के बारे में सोचने की जुरूत नहीं है और आपको लग रहा है कि आपका एक्जाम सच में ही बहुत ज्यादा खराब हो गया एंड आपको बिल्कुल ही उमीद नहीं है कि आपका इस साल स्लेक्शन हो जाएगा तो आपको नेक्स चीज यह करने है कि दू मंस के बा को आपको लग रहा है कि मेरी जो मेरे कर आपका शॉब आपके खराब हों एसा कभी नहीं होता है और आपको चुक्तन फहर भराद के जनगा तो भर отв आपकaffpper सब सब इस्लेक्जाम में आपको काम अने वालीजारंंग सब मेंखनेः अब जो नेक्जाम एन्एक्जाम जो और टाइम भी उसके लिए कुछ ज्यादा टाइम नहीं है only two months two months से भी कमी टाइम है तो आप उसके लिए अच्छे से फिर से prepare करना start करो खुद को फिर से confidence में लेकर आओ खुद को confidence दिलाओ यह सब मत सोचो कि मैंने इतनी महनत की और फिर भी मेरा selection नहीं हो पाएगा यह सब चीजे सोचने की जुरुत मेरे साथ ही क्यूंगा इतनी सब महनत करने के बाद भी मेरी rank union हो ठीक है बहुत बार चीजे होती है लक फैक्टर जो होता है वह भी बहुत बार काम करता है बहुत बार हम जो सिली मिस्टेक है वह थोड़ी ज्यादा कर देते हैं बट इसका यह मतलब नहीं है कि हमारी महनत खराब हो गई है ऐसा नहीं होता है बट एक चीज जो आपको यहां पर करनी है जो आपकी सिली मिस्टेक होई है अगर आपने उन मिस्टेक से आपने सीख लि जाल है लेस देन 55 डेज हैं तो उसके लिए अच्छे से महनत करो अपकर अगर अच्छा नहीं हुआ है तो कोई डरने की जूरत नहीं है ठीक हम फिर से महनत करेंगे जो हमारी कलती है उनसे सीखेंगे फिर से और जादा महनत करेंगे और इस बात जो आपना एक्जाम ने वा कहा कुछी जए तक ते का अभी आपको क्या करना है घरे-धेर फिर से ठ्रैक पर आना हैं मिस्टेक्स से बार ने छोती को एनलाइज करो तभी आपका स्लेक्शन होता है जो आपने जो छोड़ दी है उनको भी कवर करना है एंद फिर से हम बहुत अच्छे से महनत करेंगे फिर से हम एक सड्योल भी बनाएंगे एंद मैं भी आपके लिए को सिस्क्रों कि जब भी मिलेगा मैं आपके लिए वीडिय लोगी है अभी पार्ट के बारे में सोचे कर तो कोई नहीn होने यहाला ओर पास्ट के बारे में ईख़िकर अपना फ्रेजर अपर अपना प्रेजन खराब करना है तो अगीर पारवे सब कुछ एक एक नोलिज एक एक इंफरमेशन आपको उस ब्रांच की होनी चाहिए क्या उसका फ्यूचर में स्कॉप है एंड प्रैजेंट में क्या स्कॉप है तो सब कुछ आपको बारे में पता होना चाहिए की अपने फ्रेंट्स के पास उसे बाते में गरो एंड उन के पास जाकर उनके बिपार्टमेंट सब्सक्रा आप कुर जो बहुत है विसेटेल परकार रखेंस को थोड़ थे ईसम poems और ऑप जेह नहीं है कि उनको लगधालन ऑले उनको से म्युचा इसे want उसपीटल में सब्सक्राइक टेखने खांडें यह जांगा तो अच्छी बन्स होते हैं यह घ्रैंस को शस्कूर टीमाले हैं से shadow आपको पतावने जाए देन ओंडी आपको बांच सेलेक्ट करने हैं देन ओंडी आपको कोली सेलेक्ट करने हैं ओके अगे कि अगे